खुद को क्षमतावान बनाओ ताकि आप दूसरों की मदद कर सको और खुद को खुशहाल बनाओ ताकि आप लोगों में खुशियाँ बांट सको। क्योंकि दोस्तों, आप दूसरे को एक रुपये तभी दे सकते हो जब आपकी जेब में सौ रुपये होंगे। यानी कि सबसे पहले हमें अपने जीवन को सुधारना है और इसके बाद दुनिया अपने आप बेहतर होती चली जाएगी। नमस्कार, गुड मॉर्निंग, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Study with Gyan Prakash के मॉर्निंग सेशन में। दोस्तों यूपीटीटी के लिए एक बड़ी अपडेट है। देखो, यहाँ पर सचिव ने एक निर्देश दिया है। उन्होंने कहा है कि अंतिम तिथि का इंतजार नहीं करना है आपको और आवेदन के बाद आपको अपना फाइनल प्रिंट निकाल लेना है। देखो, फाइनल प्रिंट निकालना भी फॉर्म भरने का एक हिस्सा है, यानी कि अगर आप फाइनल प्रिंट नहीं निकालते हो तो ये माना जाएगा कि आप जो है अभी अपना फॉर्म कंप्लीट नहीं किए हो और ऐसी स्थिति में आपका जो फॉर्म होगा वो रिजेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो देखो 20 नवंबर के बाद आवेदकों को कोई अतिरिक्त समय नहीं दिया जाएगा, ऐसा भी सचिव ने कहा है। और उन्होंने ये भी कहा कि सब समय से प्रिंट नहीं निकालने वालों को भी कोई अतिरिक्त समय नहीं मिलेगा। अधूरे और अपूर्ण आवेदन पत्रों को प्रथम दृष्टया निरस्त माना जाएगा और इस संबंध में कोई प्रत्यावेदन स्वीकार नहीं होगा। तो फ्रेंड्स देखो, लास्ट डेट का इंतज़ार ना करो आप लोग, फटाफट अपना फॉर्म जो है कंप्लीट कर लो और उसका जो प्रिंट आउट है वो ज़रूर आप लोग डाउनलोड कर लेना। ठीक है, क्योंकि अगर आप प्रिंट आउट डाउनलोड नहीं करोगे तो फॉर्म इनकम्प्लीट ही माना जाता है। फिलहाल अगर देखें तो अब तक कुल मिला के लगभग साढ़े तीन लाख से ज़्यादा आवेदन कंप्लीट हो गए हैं और लगभग साढ़े पाँच लाख के आसपास रजिस्ट्रेशन हुए हैं। तो तेज़ी से तेज़ी से रजिस्ट्रेशन हो रहे हैं, तो आप लोगों को भी अपना रजिस्ट्रेशन करके फॉर्म को कंप्लीट कर लेना है। और आपको ये भी बता दें फ्रेंड्स कि अगर आप ऑलरेडी, जैसे मान लीजिए आपके पास सी टेट है जूनियर और प्राइमरी लेवल का, अच्छे अंकों से आपने उसे उत्तीर्ण किया है, तो फिर आपको इसकी आवश्यकता नहीं है, आप अन्य परीक्षाओं की तैयारी भी कर सकते हो। सी टेट और यूपी टेट दोनों ही यूपी में होने वाली शिक्षक भर्ती परीक्षाओं के लिए मान्य होते हैं। और दोस्तों आगे बढ़ते हैं, चलते हैं हम लोग अगली खबर पर। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती कट ऑफ मैटर पर जो अगली सुनवाई की डेट है वो तेरह नवंबर लगाई गई है, लेकिन यहाँ पर रिजवान टीम का यह कहना है कि तेरह नवंबर को सुनवाई संदिग्ध है, हो सकता है कि ना हो। क्यों? क्योंकि यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि तेरह नवंबर को कोर्ट नंबर एक में एडिशनल केस लिस्टेड नहीं है। तेरह नवंबर को कोर्ट नंबर एक में सिर्फ डेली लिस्ट के केस सुने जाएंगे। और रिजवान टीम ये भी कह रही है कि तेरह नवंबर को हमारे अधिवक्ता यानी कि शिक्षा मित्रों के अधिवक्ता द्वारा केस को मेंशन करवाने का प्रयास किया जाएगा, जिससे इस मामले का डिवीजन बेंच लखनऊ से जल्द निस्तारण हो सके। तो फिलहाल अब आज बारह नवंबर है, कल तेरह नवंबर है, कल देखते हैं कि क्या होता है। रिजवान टीम के अकॉर्डिंग कल की सुनवाई संदिग्ध है, क्योंकि कल जो है कोई भी एडिशनल केस अभी तक लिस्टेड नहीं हुआ है और अभी तक इसकी कोई कास्ट लिस्ट भी जारी नहीं हुई है।
देखो, पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा 26 अप्रैल को होनी है। दिसंबर में इसके लिए ऑनलाइन प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। जानकारी परिषद के सचिव एस के बैस ने दी है। उन्होंने बताया कि पॉलिटेक्निक संस्थाओं में चल रहे विभिन्न डिप्लोमा और पोस्ट ग्रेजुएट पाठ्यक्रमों में शैक्षिक सत्र 2020 और 21 में ग्रुप ए की मुख्य प्रवेश परीक्षा ऑफलाइन होगी। शेष अन्य 16 पाठ्यक्रम जो ग्रुप होंगे उनकी प्रवेश परीक्षा ऑनलाइन होगी। 26 अप्रैल को सुबह 9 बजे से 12 बजे तक प्रदेश के सभी जिलों में निर्धारित परीक्षा केंद्रों पर परीक्षा कराई जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये जो पॉलिटेक्निक परीक्षा होती है, अगर आपके घर में कोई ऐसा व्यक्ति है जो कि पॉलिटेक्निक करना चाहता है तो उनको ये सूचना आप पारित कर दें ताकि वो अपनी तैयारी में अब लग जाएं, क्योंकि देखो अप्रैल आने में समय शेष नहीं है, पाठ्यक्रम ज़्यादा होता है। जब तक आप लोग एक सही योजना बनाकर स्टडी को नहीं जारी रखते हो तब तक असफलता ही मतलब हमारे हाथ लगती है। बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है कि वो पूरे जीवन भर तैयारी करते हैं और अंततः असफल होकर लौटते हैं। कहीं ना कहीं उनमें लैक ऑफ प्लानिंग होता है, वो योजना नहीं बना पाते हैं। हमेशा याद रखना कि सुबह जब आप सो कर उठो तो उसी दौरान स्टडी के लिए एक प्लानिंग आपके मन में होना चाहिए और शाम तक उस योजना जो प्लानिंग आपने बनाई थी उसको कंप्लीट हर हाल में आपको कर लेना है। और अगर आप ऐसा नहीं कर पाते हो तो फिर समझ लो कि वो दिन आपका बेकार जाता है। और शाम तक अगर ये ऐसी योजना बनाकर आप उसको अचीव कर लोगे तो आपकी ज़िंदगी बेहतर होती चली जाएगी। देखो, बात कर रहे हैं यहाँ पर सड़सठ हज़ार उन युवाओं के बारे में जो लोग टीजीटी 2016 जीव विज्ञान के एस्पायरेंट हैं। फिलहाल टीजीटी 2016 में अभी दो विषयों के परिणाम शेष हैं, सॉरी एक विषय हिंदी का परिणाम शेष है। जीव विज्ञान के लिए तो परीक्षा ही नहीं हुई थी, तो फिलहाल ये भी कह सकते हो आप कि जीव विज्ञान का मैटर फिलहाल जो है वो हाई कोर्ट में है और हाई कोर्ट में अभी इस पर सुनवाई चल रही है। फिलहाल इसकी अगली डेट अभी क्लियर नहीं है, जैसे क्लियर होगी मैं आपको बता दूंगा। lt grade में जीव विज्ञान विषय के सापेक्ष अभ्यर्थियों का चयन किया गया है और यह इस बात को बल देता है कि यूपी में जीव विज्ञान विषय बहाल हो सकता है। लेकिन ये सब मुझे लगता है कि बिना हाई कोर्ट के निर्देश पर नहीं होगा, क्योंकि इस मैटर पर ऑलरेडी एक टीम का गठन किया गया था और इस पर 304 पदों के सापेक्ष जो सड़सठ हज़ार पाँच अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था, तो जब पद समाप्त किए गए थे जुलाई 2018 में, तो इस पर एक टीम का गठन किया गया था और सचिव यूपी बोर्ड की अध्यक्षता में उन्होंने अगस्त 2018 में ही अपनी रिपोर्ट और संस्तुति सर, सरकार को भेज दी थी, शासन को भेज दी थी। मतलब ये कहा था कि जीव विज्ञान का जो विषय है उसे जो है बहाल रखा जाए और अभ्यर्थियों को परीक्षा में शामिल होने का मौका दिया जाए। लेकिन आज तक शासन स्तर से कोई निर्णय नहीं आया है और फिलहाल यहाँ पर जो अभ्यर्थी हैं उनके मन में ऊहापोह की स्थिति है। मामला हाई कोर्ट में है और मुझे लगता है कि जब तक हाई कोर्ट इस पर दखलंदाजी नहीं करेगा तब तक ये मामला बहाल नहीं होगा। एक बड़ा पॉइंट यहाँ पर यह है कि lt grade में जीव विज्ञान का जो विषय था उस पर भर्ती हुई है, तो टीजीटी और lt grade समकक्ष होते हैं।
एक प्रदेश में दो नियम लागू नहीं हो सकते और इसलिए अगर पैरवी की जाए तो ये विषय बहाल हो सकता है। फिलहाल प्रदेश के सड़सठ हज़ार युवा जो हैं वो परेशान हैं और अपने भविष्य को लेकर अभी वो असमंजस की स्थिति में हैं, क्योंकि यहाँ पर जो लोग जीव विज्ञान से बीएससी हैं उनके लिए शिक्षक में मतलब कि शिक्षक बनने के लिए कोई अन्य विषय उनको टीजीटी लेवल पर नहीं मिलेगा। हाँ, अगर वो प्राथमिक में आना चाहें तो वो लोग बीएड अगर करिए किए हुए हैं तो बाकी की प्रक्रिया को कंप्लीट करके आ सकते हैं। ठीक है, देखो अब आगे बढ़ेंगे हम लोग। lt grade अभ्यर्थियों का धरना अब 20 नवंबर को होगा, क्योंकि 13 नवंबर को अब अब, अब आपको पता होगा कि पूरे उत्तर प्रदेश में धारा 144 लागू हुआ है और इस वजह से ये जो धरना था ये अब 20 नवंबर को होगा। अब एक बात ये भी आपको बता दें कि देखो इस धरने में मांग क्या की जाएगी। मांग ये की जा रही है कि सामाजिक विज्ञान और हिंदी का जो रिजल्ट है, जिसके बारे में कहा गया था कि पेपर आउट हुआ था, तो उससे संबंधित जो रिजल्ट है उसको जो है मतलब कब निकाला जाएगा, इसकी मांग की जाएगी। तो फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं, चलते हैं हम लोग अब अगली खबर। डीएलएड का जो परीक्षा कार्यक्रम है वो जारी हो गया है और ये परीक्षा कार्यक्रम आपके सामने आपकी स्क्रीन पर है। चौदह नवंबर से परीक्षा शुरू हो रही है और सोलह नवंबर तक चलेगी। अलग अलग जो विषय हैं उसकी तारीख और समय आपके सामने दिया गया है, इसको भी आप लोग देख सकते हो। ठीक है, तो अगर डीएलएड से संबंधित आप लोग टाइम टेबल सर्च कर रहे थे तो ये टाइम टेबल आपको हमारे website study with Gyan Prakash dot com या फिर हमारे टेलीग्राम चैनल या फिर हमारे फेसबुक पेज पर भी अवेलेबल है, जहां भी आप जा सकते हो, जाके इसे डाउनलोड कर सकते हो। और फ्रेंड्स अब यहाँ पर बता दें आपको, रमेश पोखरियाल निशंक केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री की ओर से एक यहाँ पर लेख लिखा गया है, मूल्यपरक नई शिक्षा नीति से ही बदलाव की उम्मीद है। और इस लेख में जो विचार व्यक्त किए गए हैं मानव संसाधन विकास मंत्री की ओर से, उस पर हम लोग थोड़ा सा फोकस करते हैं। देखो, वर्ष 2014 में एनडीए सरकार ने देश की कमान संभाली थी, तभी स्पष्ट था कि वैश्विक परिवेश की नई चुनौतियों का मुकाबला करने के लिए हमें एक नई शिक्षा नीति की आवश्यकता है। प्रख्यात अंतरिक्ष वैज्ञानिक डॉक्टर के कस्तूरी रंगन की अध्यक्षता में 2017 में नौ सदस्यीय समिति का गठन हुआ था और उस समिति को जिम्मेदारी ये दी गई थी कि वैश्विक प्रतिस्पर्धा की जरूरतों के अनुसार वो शिक्षा नीति सुझाएं। 31 मई 2019 को नई शिक्षा नीति का मसौदा सरकार मतलब जब सामने आया तो उसके बाद लगभग दो लाख लोगों ने उस पर अपनी राय दी है। दोस्तों यहाँ पर देखिए मंत्री जी लिखते हैं कि हम अमेरिका, जर्मनी, जापान की नकल करके अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा का मुकाबला नहीं कर सकते। हमें भारत बनकर ही वैश्विक चुनौतियों से निपटना है। हम विश्व गुरु रहे हैं और हमने पूरे विश्व का मार्गदर्शन किया है। नालंदा, तक्षशिला, विक्रमशिला, वल्लभी जैसे केंद्रों ने संपूर्ण विश्व को नई दिशा दिखाई है। यह सब इसलिए हुआ क्योंकि हमारी शिक्षा नीति गुरुकुलों यानी कि मूल्यों और संस्कारों पर आधारित थी। चाहे हमारे गुरुकुल रहे हों चाहे विश्वविद्यालय, सर्वत्र मानवीय मूल्यों की शिक्षा की महत्वपूर्ण भूमिका थी।
और फ्रेंड्स, यहाँ पे ये भी कहा गया कि आज भारत को युवा राष्ट्र की संज्ञा दी जा रही है। विश्व मनीषा को भारत के नवयुवकों में विशिष्ट ऊर्जा दिखाई दे रही है। विकास और प्रगतिशीलता की आंधी में विश्व बिरादरी को भारत की बाजार अपनी ओर आकर्षित कर रहे हैं और इसी के साथ साथ यहाँ के जो युवा हैं उनमें एक नई ऊर्जा देखकर पूरे देश की, पूरी दुनिया की जितनी भी कंपनियां हैं वो भारत की तरफ रुख कर रही हैं। तो फ्रेंड्स, वैश्विक युग के वैश्विक शक्ति के रूप में भारत का अभ्युदय इस बात पर निर्भर करेगा कि हमारे सभी युवा अपनी अपनी क्षमता के अनुसार समर्पित भाव से देश के लिए कार्य करें। एक युवा राष्ट्र के रूप में हम सृजनात्मक उद्यमिता, नवाचार, शोध एवं अनुसंधान का महत्वपूर्ण केंद्र बन सकते हैं। ये सारी बातें इस लेख में लिखी गई हैं। पूरे लेख को आप पढ़ सकते हो हमारे फेसबुक पेज पर आकर। और चलते चलते आपको बता दें कि लेखक ने यह भी लिखा है कि एक भारत श्रेष्ठ भारत के प्रधानमंत्री के संकल्प को पूर्ण करने में हमारे शिक्षण संस्थान अद्वितीय योगदान मतलब कर सकते हैं और हमारी प्राचीन धरोहरों को फिर से जीवंत बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये है आज की बड़ी अपडेट्स। उम्मीद करता हूँ कि इस सेशन से आपको बहुत फ़ायदा मिलता होगा, क्योंकि आपको अपने करियर को प्लान करने में मदद मिलती होगी। तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।